गाजा में चल रही जंग के बीश लेबलान के हिजबुला ने उतरी बॉर्डर पर कोहराम मचाया हुआ है जहां देखो तहां हिजबुला के रॉकेट, मिसाइल और जूर बरस रहे हैं दुरिया में सबसे ज्यादा हाईटा पने जाने वाली इसराइली फोर्स हिजबुला के इन हमलों का कोई मुणा मचाल पाई है अलबता हिजबुला इसराइल पर और ज्यादा हावी हो चुका है आंकिति से इजबुल्ला ने इस्राइल पर एक ऐसा दबाव बना दिया है जिसमें हिजबुल्ला से पूर्ण युद्ध करने का परिणाम क्या होगा ये भी IDF के दिमाग में है और इन सत्य दीच इजबुल्ला ने खिर्वेट सेलंपर जोइंस का एक जथा फायर किया है जिस इजबुल्ला का कहना है कि उसने श्रागा बैरेक्स में भी एक ऐसा ही हमला किया है जिसमें इसराइली सेना की गोलानी ब्रिगेट्स मौजूद थी और यहां पर इगोज स्पे और इसके बाद हिजबुल्ला के ललाकों ने तीन सो भी बैरम टेरिगेट के हज़क्वाटर पर थी कत्मिशा रॉकेट्स का एक जथा फायर कर दिया जिसमें आइडियास को भारी निक्सान हुआ है आपको बता दे कि हिजबुला का कहना है कि उसने जल अलम मिलिक्टरी साइट पर भी दो फॉर्स परसन वियू ड्रोन्स दागे हैं जिसमें भारी विस्पोटक लदा हुआ था और इसके बाइडियास के जेबस की अबनान में घुसे तो हिजबुला ने उन पर जमीन से हवा में वार करे वार भी उखाले डागती जिससे इसराइली जैप सो पीछे हटना पड़ा मैं इजजबुल्ला के डून हमली को लेकर इजएली सेना का कहना है कि इजबुल्ला द््वारद हागे गए डून नहारिया शहर के एक बिलडिंग कर जाकर गिरे हैं हालनकि इजबुल्ला ने अपने बैयान में कहा है कि उसने स्ट्रागा कैंप में इस हमले का वीडियो भी सामने आया है जिसमें हमले वाली एक सफेद इमारत दिख रही है दरसल इसराइल की वार कैबिनेट की पूर्वसदा से बैनी गांड्स का कहना है कि अबेजबुला और लेबनान बॉर्डर की तरफ ध्यान देने की जरूरत है हम इस मामले में काफी पीछे है वेनी गैंड्स ने अपने बैयान में कहा कि हमें ये सुनिश्चित करने की जरूरत है कि नागरिक अपने घरों को वापस लोटे हम ये लक्ष हासिल कर सकते है यहाँ तक यदि लेबनान के उपर हमले की जरूरत भी पड़ी तो दुर्भागे वर्ष मुझे इसका दूसरा रास्ता नजर नहीं आता हमास की कहानी अब पुरानी खबर हो चुकी है इरान और उसके प्रॉक्सी संगठनों की कहानी इलाके में चारों तरफ है और जो वो हासिल करने की कोशिश कर रही है वो एक असल मुद्दा है आपको बता दे कि हिजबुल्ला के हमलों की वज़ह से लेबनान से 60 उतरी इसराइल का इलाका वी रान हो चुका है यहां रहने वाले लाको सेंटलर्स अपने घरों से बेघर हो चुके हैं जबकि 64,000 लोग अभी भी हिजबुल्ला के हमले के साहे में यहां रह रही हैं और नहारिया के सिलाके में हिजबुल्ला ने जो ड्रोन फायर किया था वो दो अपार्टमेंट पर जाकर गिरे हालंके समने में कोई भायल नहीं था लेकिन अब यहां रह रहे हैं लोगों का पीम नेतन्याहूं के उपर बड़ा आरोप है उनका कहना है कि सरकार ने युद्ध जारी रखने के लिए उन्हें लावारिस शुड़ दिया है यह लोग नेतन्याहूं से जल से जल बंदकों के रहाई के लिए समझोता करने के मांग कर रहे हैं इन सब की देश बड़ी बात यह है कि हिजबुला विश्ल 11 महिनों से उतरी इसराइल पर हमले कर रहा है पर हमले कर रहे है झाप मैं शुड़ इसराइल औल